जरा में mobile देख लूँ, जरा हम तयार हो जाए, जरा में जूता पहन लूँ इस प्रकार की sentences को हम हमारे day to day life में बहुत यूज करते हैं आज के स्पीजे में हम इन sentences को कैसे English में बलना है ये सिखेंगे मैं आपको बता दू, इस प्रकार की sentences को English में लिखने के लिए आपको यूज करना पड़ेगा लेट भर की, चलिए इसके complete structure जानते हैं पहले आपको यूज करना पड़ेगा लेट, इसके बाद object case जैसे की mean, or, seem, or, अगर कुछ noun होगा वो भी लिखा जाएगा इसके बाद आपको यूज करना पड़ेगा, बहर की fast form, इसके बाद other words चलिए इसके कुछ examples देख लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से clear हो जाए जरा में mobile देख लू, let me watch mobile, let me watch mobile, जरा उसे चाय पीनी दो, let him half tea, let him half tea हाप के बदले में आप टेख भी यूज कर सकते हैं, जरा हम तैयार हो जाए, let us get ready, let us get ready, let us get ready, जरा में जूता पहन लू, let me put an shoes, let me put an shoes, let me put an shoes, जरा हम खाना खाले, let us take food, let us take food, और you can say, let us eat food, let us eat food, eat take के बदले में आप हाप भी यूज कर सकते हैं, जरा में नाच लू, उसके बाद आउंगी, let me dance, after that I will come, let me dance, after that I will come, जरा में नहा लू, let me take a bath, let me take a bath, जरा में इसे पॉड लू, let me read it, let me read it,